Hello everyone, a very good morning to all of you. Welcome to BPSC Concept Wallah. Today is 30th of August and we will see the important news articles from the newspaper The Indian Express. तो the first thing first, आज हम लोग जो है we have tried something new, कुछ इनोवेटिव करने का कोशिश किए हैं। आप लोग को जैसा भी लगेगा इसका रिव्यू आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर देंगे। तो सबसे पहले हम एज यूजुअल हम अपना हेडलाइन देखेंगे। तो हेडलाइन अगर देखेंगे तो सबसे पहले हेडलाइन में जो क्या है, हेडलाइन में जो अच्छा खबर नहीं है, आपको पता है कि कोलकाता का एक मेडिकल कॉलेज है, उसका नाम क्या है, आरजीकर मेडिकल कॉलेज। वहाँ की के जो कॉन्फ्रेंस हॉल में एक जूनियर डॉक्टर का बॉडी मिला और बाद में पाया गया कि उनका रेप हुआ था और मर्डर कर दिया गया, ठीक है। तो उसके लिए वहाँ के जो डॉक्टर्स हैं वो बहुत प्रोटेस्ट कर रहे हैं और बोला जा रहा है कि वहाँ के जो प्रिंसिपल थे वो इमीडिएटली क्या करिए, डिप्यूटेड कर दिए कोई दूसरे सिटी में और वो वहाँ से रिजाइन करके। अभी वो बोला गया है वहाँ के सीएम के द्वारा कि जल्दी से ये केस को सॉल्व करिए, नहीं तो एक ये इसको फिर किसको हैंड ओवर कर दिया जाएगा, सीबीआई को हैंड ओवर कर दिया जाएगा, ठीक है। उसके बाद आप देख रहे होंगे कि क्रिटिसिज्म के बाद जो गवर्नमेंट है वो एक नया बिल जो ला रहा था, ब्रॉडकास्ट बिल, वो उसको क्या कर लिया गया है, विड्रॉ कर लिया गया है। उसके बाद आपको पता है कल जो हिंडनबर्ग का रिपोर्ट आया जिसमें वो सेबी की जो चेयरपर्सन है माधबी पुरी बुच, उन पे क्या एलिगेशन लगाया गया है प्रॉफिट ऑफ इंटरेस्ट का। तो उसके लिए जो अपोजिशन है वो क्या बोला कि इसको ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी में प्रोब के लिए भेजना चाहिए, लेकिन BJP hit back and said कि this is a fictitious report and bid to destabilise market की, इससे मार्केट को डेस्टाबलाइज होगा, हम नहीं करेंगे, ठीक है। उसके बाद ये देखिए, ये मैप दिया हुआ है कि किस तरीके से बताया गया है कि माधबी पुरी बुच और उनके जो हस्बैंड हैं धवल बुच, वो दोनों मिलके कैसे ऑफशोरिंग किए हैं, ठीक है। बाकी अब हम अपने पीपीटी पे आते हैं और देखते हैं आज का इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल। तो सबसे पहले न्यूज आर्टिकल में हम देखेंगे कि NIRF का रैंकिंग आ गया है और उसमें बोला गया है कि आईआईटी मद्रास जो है वो लगातार सिक्स्थ ईयर टॉप किया है और आईआईएससी जो है बेस्ट यूनिवर्सिटी लगातार नौवें बार बन गया है, ठीक है। तो अगर हम बात करेंगे NIRF की, NIRF की, तो NIRF का फुल फॉर्म क्या होता है? इसका मतलब होता है नेशनल इंस्टीट्यूट, नेशनल इंस्टीट्यूट या institution ranking framework, framework, right. अब ये बात, ये काम किसके अंदर करता है? ये काम करता है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर। Ministry of education, ministry of education को पहले क्या बोलते थे? Ministry of human development, MHRD, ठीक है। तो आपको क्या बताना है, कौन से मिनिस्टर हैं, है ना। अभी एजुकेशन मिनिस्टर हमारे कौन हैं, who is appointed the new education minister in our new cabinet, ठीक है। अगर हम बात करें NIRF रैंकिंग की, तो ये सबसे पहले कब लॉन्च किया गया? तो ये लॉन्च किया गया 29 सितंबर 2015 को ये लॉन्च किया गया। और पहला जो एडिशन था इसका रैंकिंग का, वो फर्स्ट एडिशन कब आया रैंकिंग का? वो आया फोर्थ अप्रैल को। कब? 2016 में, एक साल बाद। तो 2015 में आप मोटा मोटा याद क्या रखेंगे कि 2015 में NIRF जो है national institution of ranking framework का शुरुआत किया गया किसके अंदर, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंदर। और ये पहला एडिशन ऑफ रैंकिंग कब लाता है, फोर्थ ऑफ अप्रैल 2016 को। अगर हम बात करें इसके पैरामीटर पे कि कौन-कौन से पैरामीटर पे जो है ये आ, जो रैंकिंग दिया जाता है किसी भी इंस्टीट्यूशन को, तो कुछ पैरामीटर्स हैं। वो पैरामीटर्स क्या-क्या है, पहला तो है टीचिंग लर्निंग एंड रिसोर्सेस, दूसरा रिसर्च एंड प्रोफेशनल प्रैक्टिसेस, तीसरा कि ग्रेजुएशन के बाद जो आउटकम्स आता है वो, चौथा आउटरीच और इंक्लूसिविटी, और जो पांचवा है वो क्या है, परसेप्शन पे। ठीक है, तो अगर हम सबसे पहले यहाँ देखेंगे कि इंडिया का टॉप फाइव इंस्टीट्यूशन का अगर हम देखेंगे तो ओवरऑल में अगर देखेंगे तो आईआईटी मद्रास पिछले साल भी था और इस साल भी है। ठीक है, उसके बाद आईआईएससी बेंगलुरु पिछले साल भी सेकंड रैंक पे, उसके बाद आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी दिल्ली और आईआईटी कानपुर। तो अगर टॉप फाइव में देखेंगे तो सारा का सारा आईआईटीज़ है। ठीक है, उसके बाद हम यूनिवर्सिटीज़ में देखेंगे तो सबसे पहला जो रैंकिंग आता है आईआईएससी बेंगलुरु का, उसके बाद आता है जेएनयू का, उसके बाद जामिया मिलिया और उसके बाद मणिपाल का, उसके बाद बीएचयू का जो कहाँ है, वाराणसी में है। इंजीनियरिंग कॉलेजेस में देखेंगे अगर हम तो सबसे पहले सेम मद्रास, आईआईटी मद्रास, उसका IIT Delhi, IIT Bombay, IIT Kanpur and IIT Kharagpur. ठीक है, सेम रैंकिंग पिछले साल का भी यही था, मद्रास, दिल्ली, बॉम्बे, कानपुर और खड़गपुर। और अगर हम मेडिकल कॉलेजेस में बात करेंगे तो सबसे पहला नंबर रैंकिंग में आता है एम्स दिल्ली, उसका पीजीआईएमआर चंडीगढ़, उसका सीएमसी वेल्लोर, उसका निमहांस बैंगलोर और जिपमर पुदुचेरी। ठीक है, तो इस तरीके से रैंकिंग है जो आपको देखने को मिल रहा होगा। उसके बाद अगर हम बात करेंगे क्या कि जो कॉलेजेस हैं उसमें जो अंडर NIRF जो इंस्टीट्यूशन है इवेल्युएटेड ऑन फाइव ग्रुप्स, आपको अभी बताएं कि कौन-कौन से ग्रुप पे किया जाता है, टीचिंग एंड लर्निंग रिसोर्सेज पे, टीएलआर जिसको बोलते हैं, ठीक है, which includes faculty student ratio, है ना, जो टीएलआर है टीचर्स लर्निंग एंड रिसोर्सेज, वो किस चीज़ पे इंक्लूड करता है, फैकल्टी स्टूडेंट रेशियो पे। उसके बाद दूसरा क्या है, faculty with PhD and this year the introduction of courses on Indian knowledge system. उसके बाद किस चीज़ पे, research and professional practice RP, graduation outcome पे, आउटरीच एंड इंक्लूसिविटी और पांचवा परसेप्शन पे। ठीक है, उसके बाद हम बात करेंगे टॉप टेन जो कॉलेजेज है यूनिवर्सिटी में, JNU score lowest in research and professional ये प्रैक्टिसेस में। जेएनयू जो आपको पता है यूनिवर्सिटी में ये दूसरा रैंकिंग है, लेकिन अगर हम देखेंगे तो रिसर्च और प्रोफेशनल प्रैक्टिस पैरामीटर में वो सेकेंड सबसे लोएस्ट पे आता है। ठीक है, जहां हम बात करेंगे आईएससी का तो वो हाईएस्ट पे आता है, इसलिए आईएससी जो है यूनिवर्सिटी में फर्स्ट रैंकिंग है और ओवरऑल में आईएससी बेंगलुरु जो है वो सेकेंड रैंकिंग में है। अगर हम बात करेंगे आईआईटी मद्रास की, वहाँ के जो प्रोफेसर हैं, डायरेक्टर प्रोफेसर, वो क्या बोल रहे हैं वी कामाकोटी कि अनलाइक आईएससी, आईएससी में क्या है, रिसर्च पे ज़्यादा ध्यान देता दिया जाता है। IISc is more research oriented. If we want to compete the IISc on the research front, I have to reduce the teaching load on the faculty and that will happen only if I have more faculty. ये बोल रहे हैं कि अगर मेरे पास ज़्यादा फैकल्टी आएगा तो हम क्या कर सकते हैं, हम भी नंबर वन पे आ सकते हैं यूनिवर्सिटी रैंकिंग में। क्यों? क्योंकि बोला जा रहा है कि आईएससी बेंगलुरु जो है वो रिसर्च ओरिएंटेड ज़्यादा है और हम लोग किस चीज़ पे ओरिएंटेड हैं, हम लोग टीचिंग ओरिएंटेड हैं, क्योंकि हमारे फैकल्टी पे टीचिंग का लोड ज़्यादा है। अगर हम उनका टीचिंग का लोड कम करेंगे तो हम उनको रिसर्च की तरफ भेजेंगे तो हमारा जो रैंकिंग क्या होगा, इंप्रूव होगा। अभी वो बोला जा रहा है कि अभी जो रैंकिंग है वो वन इस टू फोर्टीन है, अगर हम बढ़ाएंगे वन इस टू टेन करेंगे तो हम रिसर्च ओरिएंटेड भी बन सकते हैं। अगर हम बात करेंगे कुछ प्राइवेट इंस्टीट्यूशन का कि कौन-कौन सा प्राइवेट इंस्टीट्यूशन है जो रैंकिंग में अच्छा किया है। तो ओनली थ्री प्राइवेट इंस्टीट्यूशन जो है वो अच्छा किया है। पहला Manipal academy of higher education, दूसरा Amrita Vishwa Vidyapeeth and Vellore institute of technology जिसको हम वीआईटी बोलते हैं, are the among the top ten university just like last year, same पिछले साल के जैसा ही ये हुआ है, ठीक है। तो इसको एक बार खुद से पढ़ लीजिएगा, मेनली आपको ओवरऑल यही याद रखना है कि, कि ओवरऑल में आईआईटी मद्रास, बेंगलुरु, बॉम्बे और यूनिवर्सिटी में IISc Bengaluru, JNU and Jamia Millia Islamia, ये दोनों जा-, पूछने का ज़्यादा चांसेस होता है हमारे prelims में, ठीक है। अब चलते हैं हम अपने अगले आर्टिकल पे। अगला आर्टिकल जो हमारा है क्या कि जो Tungabhadra Dam है उसका एक जो गेट है, है ना, वो क्या हुआ है, स्लिप स्वेप्ट अवे हो गया, बाढ़ से बह गया है, जिसके कारण जो वहाँ के फार्मर्स हैं वो क्या हैं, फियरफुल हैं। तो बोला जा रहा है कि a flood alert has been sounded downstream by the Tungabhadra Dam in Karnataka Koppal district after one of the 33 crest gate of the massive stone masonry dam across the Tungabhadra River was washed away late on Sunday evening. शाम को, संडे के शाम को क्या हुआ कि वहाँ का एक वो क्या बोलता है क्रेस्ट गेट, क्रेस्ट गेट क्या होता है, आप जब डैम देखेंगे ना तो ये यहाँ पे एक गेट रहता है जो लोहा का शटर जैसा होता है, ठीक है, उसी को हम क्या बोलते हैं, क्रेस्ट गेट बोलते हैं। तो एक क्रेस्ट गेट जो क्या हुआ संडे इवनिंग वो बह गया, इतना ज़्यादा पानी आ गया। बोला जा रहा है कि repair can be carried only after two third of the dam is empty. जब, जब डैम का जो पानी है वो टू थर्ड कमेगा तभी इसको रिपेयर किया जा सकता है। तो वो जब इसमें एक जो गेट बह गया तो क्या होगा, बहुत सारा पानी जा रहा होगा। जब बहुत सारा पानी जाएगा तो इस एरिया में जो भी एरिया होगा वो क्या होगा, फ्लडेड हो जाएगा। फ्लडेड हो जाएगा इसका मतलब उस एरिया में जो भी, आ, फसल लगे होंगे वो सब डूब जाएंगे। That's why farmers are fearful. आपको ध्यान में हमारे एग्जाम के लिए क्या इंपॉर्टेंट हो जाता है कि हम देखेंगे क्या कि हम क्या देखेंगे कि तुंगभद्रा रिवर कैसे कैसे कहाँ से निकलती है और कहाँ कहाँ जाती है और ये डैम कहाँ पे है, ठीक है। तो अगर हम सबसे पहले बात करेंगे तुंगभद्रा रिवर की तो वो कर्नाटका से, this is the bay of Tungabhadra river, ये जो आपको दिखाया गया ये तुंगभद्रा रिवर का स्ट्रीम है। ये कहाँ से निकल रही है, ये कर्नाटका से निकल रही है। अगर आप देखेंगे तो एक तरफ से तुंगा रिवर, दूसरे तरफ से भद्रा रिवर आती है। आपको पता होगा दिस रीजन इज क्या, वेस्टर्न घाट रीजन, ठीक है, ये पूरा वेस्टर्न घाट का रीजन है। वेस्टर्न घाट के रीजन से एक तुंगा रिवर आती है और दूसरा भद्रा रिवर आती है। दोनों कहाँ पे मिलती है, दोनों मिलती है कोडली जगह कर्नाटका में, और वहाँ से तुंगभद्रा रिवर बन के निकलती है। और वो कहाँ जाके मिलती है, वो जाके मिलती है कृष्णा रिवर में। और वो कहाँ मिलती है कृष्णा रिवर में, आंध्रा में। आंध्रा का एक संगमालेश्वरम जगह है जहाँ पे वो कृष्णा रिवर से मिलती है। तो इसका मतलब क्या हो कि जो तुंगभद्रा रिवर है हमारा, Tungabhadra river is a tributary of Krishna river. सबसे पहला तो ये ध्यान में रखना है। दूसरा कि अगर हम कृष्णा रिवर की एक बार बात कर लेते हैं तो इसका स्ट्रीम देखेंगे तो ये भी कहाँ से निकल रही है, वेस्टर्न घाट से। लेकिन वेस्टर्न घाट से कहाँ, तो यहाँ पे देखेंगे क्या कि महाबलेश्वर पीक जो है वहां से कृष्णा रिवर निकल रही है। कहाँ से, महाबलेश्वर, ठीक है, महाबलेश्वर से निकल रही है। अगर हम बात करें कृष्णा रिवर की कौन कौन से स्टेट से होकर गुजरती है तो सबसे पहले आप क्या देखेंगे, महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के बाद आप यहाँ देख रहे होंगे ये कर्नाटका में घुस रही है यहाँ पे, तो महाराष्ट्र के बाद कर्नाटका, कर्नाटका के बाद देखेंगे तेलंगाना, और तेलंगाना के बाद ये आंध्र प्रदेश में जाके ये चार स्टेट में कृष्णा रिवर जाती है। और अगर हम बात करें किसका, तुंगभद्रा की, तो वो कर्नाटका से होके आंध्रा तक जाती है। आप ये देखेंगे कि जो तुंगभद्रा रिवर है वो बाउंड्री भी शेयर कर रही है, किसके किसके बीच में, कर्नाटका और आंध्रा के बीच में बॉर्डर भी शेयर करती है, वो बाउंड्री बनाती है। और कितने किलोमीटर का बाउंड्री बनाती है, वो बनाती है फिफ्टी, अबाउट 58 किलोमीटर का बाउंड्री बनाती है। उसके बाद अबाउट 90, 90 प्लस किलोमीटर वो आंध्रा में चलती है, उसके बाद वो जाके कृष्णा रिवर में जाके मर्ज हो जाती है, ठीक है। अगर हम बात करें कृष्णा रिवर की, तो ये हमारे इंडिया का थर्ड लॉन्गेस्ट रिवर है। आपको बताना है क्या कि सबसे लॉन्गेस्ट रिवर और सेकंड लॉन्गेस्ट रिवर कौन-कौन सा है, जिसके बाद ये तीसरा कृष्णा रिवर हमारा बन रहा है लॉन्गेस्ट रिवर। तो आपको क्या बताना है कि फर्स्ट और सेकंड जो है इंडिया का पहला सबसे लॉन्गेस्ट रिवर और दूसरा सबसे लॉन्गेस्ट रिवर कौन-कौन सा है वो बताना है, ठीक है। आपको अगर हम तुंगभद्रा रिवर का बात बता दिए कि कहाँ कहाँ से तुंगभद्रा वेस्टर्न घाट से निकलती है, तो अगर हम बात करेंगे यहाँ मैप में देखेंगे, newspaper का जो मैप है, तो क्या देखेंगे कि कर्नाटका और आंध्रा, ये देखिए यहाँ पे जो बॉर्डर ये शेयर कर रहा है, यहीं पे क्या है, ये Tungabhadra Dam है। और यही डैम क्या हो गया है, बहुत ज़्यादा फ्लडेड हो गया है, उसका एक गेट टूट गया है, दैट्स वाई। अगर हम बात करेंगे कि कैसे ब्रोक हुआ, वो उसका जो गेट है, हाउ द गेट ब्रोक, तो वो बोला जा रहा है कि डैम के पास ना 33 वर्टिकल लिफ्ट है, है ना, type gate that move on rollers embedded with the machinery. The gates are operated from overhead bridge. बोला जा रहा है कि 10 तारीख को क्या हुआ कि 10 स्पिलवे गेट्स वर ऑपरेटेड, 10 स्पिलवे गेट को क्या किया गया, ऑपरेट किया गया। और गेट नंबर 12 से 21 के बीच में जो हाइट है वो 1.5 फीट और discharge through the spillway gate was 22,890 cusec, उतना पानी आ गया था। और द तुंगभद्रा सेड दैट कि स्टेटमेंट ऑन द संडे, ये सब हमारे लिए इंपॉर्टेंट नहीं है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि वाटर एंड रिजर्वायर की अगस्त 10 को क्या है, reservoir level was at maximum, है ना, 16 and 33 feet and the dam was full of its capacity about 105.8 thousand million cubic feet according to Tungabhadra board. Inflow was the, uh, the inflow was 40,925 cusec cubic, uh, cubic per feet second, cubic feet per second and outflow was 20,133 cusec, ठीक है। उसका बाद रिवर और डैम की बात करें तो वही बताया जा रहा है कि तुंगभद्रा जो क्या बनाती है, कॉन्फ्लुएंस ऑफ सिमोगा, है ना, कहाँ पे, सिमोगा डिस्ट्रिक्ट में तुंगा और भद्रा रिवर मिलती है। The rise of Western Ghat flow, flow in the Krishna at the Sangameswaram at Andhra Pradesh. The river which comes from the boundary which Karnataka and Andhra has total catchment area of most 70,000 square kilometre, ठीक है। उसके बाद बोला गया कि डैम सबसे पहले कब बनाया गया, ये जो डैम है, तो ये डैम पहली बार 1860 में बनाया गया to mitigate the impact of recurrent famine in Raya Raya, Rayalaseema, Rayalaseema में फेमाइन को रिकरेंट करने के लिए बनाया गया 1860 में। Construction was begin by the erstwhile government of Hyderabad and Madras in 1945 and the project was completed in 1953। तो अगर हम बात करेंगे तो ये इसका जो इस ये डैम का जो जर्नी है वो 1860 से होते हुए 1945 से होते हुए 1953 में जाके कंप्लीट होता है। And the Tungabhadra board was establish कब किया गया, वो 1953 में। आपको पता है कि जो रिवर डिस्प्यूट हो जाता है उसके लिए क्या है, एक ट्रिब्यूनल बनाया जाता है, उसके बाद एक बोर्ड बनाया गया कि ताकि कोई भी डिस्प्यूट ना हो। और the board currently in the chairman appointed by union government, board का जो चेयरमैन है वो किसके द्वारा बनाया जाएगा, यूनियन गवर्नमेंट के द्वारा। और 4 मेंबर जो है रिप्रेजेंट करेंगे यूनियन गवर्नमेंट को और स्टेट गवर्नमेंट को, कर्नाटका, आंध्रा और तेलंगाना को, ठीक है।
हमारे लिए इतना ही ज़रूरी था। बाकी वही है कि cultivator with field stream are afraid, है ना, वो डरे हुए हैं कि हमारा फसल ना डूब जाए, इसके लिए, ठीक है। अब हम चलते हैं अपने अगले आर्टिकल पे, ठीक है। तो हमारा जो अगला आर्टिकल है वो क्या है, वो है हिंडनबर्ग और अदानी के बीच का जो, जो बात चल रहा है अभी, सागा चल रहा है उसमें। तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या जानना, हिंडनबर्ग क्या है, माधबी पुरी बुच कौन है, अदानी ग्रुप क्या है और धवल बुच कौन है, ठीक है। सबसे पहले हम अगर बात करें हिंडनबर्ग क्या है, तो आपको कल भी बताए थे कि क्या है, ये यूएस बेस्ड एक एजेंसी है, है ना, founded in 17, New York based Hindenburg research says specialise in किस चीज़ में, फॉरेंसिक फाइनेंशियल रिसर्च। और वो, वो क्या बोलते हैं कि we look for the situation where companies may have accounting irregularities, bad actors in management for key services provide roles, disclosed related party transaction, illegal unethical business और financial reporting, financial reporting practices and undisclose regulatory product और फाइनेंशियल इशू, है ना। ये कहाँ से बोला जा रहा है, हिंडनबर्ग का जो वेबसाइट है उसके द्वारा बताया जा रहा है कि ये हिंडनबर्ग क्या-क्या काम करती है, कि वो सिचुएशन देखते हैं कंपनी का कि वो उनका अकाउंटिंग में कोई इरेगुलरिटीज़ तो नहीं है, कोई बैड एक्टर, कोई बाहरी एक्टर आके उसमें उसको मैनिपुलेट तो नहीं कर पा रहा है, ये सब, ठीक है। दूसरा में बताया जा रहा है अदानी ग्रुप क्या है, तो बोला जा रहा है कि 10 publicly traded company with a market capitalisation of around 200 billion dollar. Business include seaport and airport management, electricity generation, transmission, mining, natural gas, food, weapon, cement, power. आप देख लो अडानी ग्रुप हर चीज़ में घुसा हुआ है, है ना। आपका ट्रांसपोर्ट से लेके आपका फूड से लेके आपका कपड़ा से लेके सब कुछ में अडानी ग्रुप घुसा हुआ है। तो these are the, this is Adani group. अगर हम बात करें माधबी पुरी बुच की, तो शी नीड्स नो इंट्रोडक्शन कि वो हमारी सेबी, जो हमारा जो सेबी है रेगुलेटरी बॉडी है, उसके क्या है, चेयरपर्सन है। और वो कहाँ से पढ़ी हुई हैं, आई I am Allahabad, Ahmedabad से। Started her career in ICICI bank in 1989 and move to Singapore in 11 to join Greater Pacific Capital. और उसके बाद वहाँ क्या है, work in various capacity of corporate sector until 17 and setup 2 consultancy firm because whole time member of SEBI in 17। और 2017 में वो होल टाइम मेंबर बनी है। और वो कब तक चेयरपर्सन है, एंड इट्स वो सॉरी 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 सत्रह में वो ये, ये होल टाइम मेंबर बनी सेबी की और 2022 में वो चेयरपर्सन बन गई, ठीक है। उसके बाद बात करें उनके पति धवल बुच की, तो वो कौन है, वो हैं ब्लैक स्टोन में और एल्वरेज एंड मार्शल में सीनियर एडवाइजर हैं। वो आईआईटी के एलुमनस है, आईआईटी दिल्ली के, और वर्क विथ यूनिलीवर ग्रुप में वो काम किए हैं यूनिलीवर इंडिया में। लंदन और अ, सिंगापुर में वो 35 साल तक काम किए हैं and was executive director of Hindustan Unilever, retired in seventeen nineteen and started his own consultancy practice through 2 companies. तो यही जो है ये तीनों मिलके कांड किए हैं और ये हिंडनबर्ग जो है इसका क्या किया है, खुलासा किया है। अब देखना होगा कि क्या-क्या खुलासा करेगा, कितना सत्य है, कितना इस पे जब हम यहाँ की जांच एजेंसी जांच करेगी तो हिंडन, हिंडनबर्ग के द्वारा जो भी रिपोर्ट दिया गया है आउटसोर्सिंग का, प्रॉफिट ऑफ इंटरेस्ट का, वो कितना सही होता है, ठीक है। उसके बाद यही सब है कि हिंडनबर्ग का एलिगेशन क्या है, तो वो एलिगेशन ये है कि हिंडनबर्ग के द्वारा एलिगेशन लगाया गया कि it suspect SEBI unwillingness to take meaningful action against suspect offshore shareholder in Adani Group may stem from SEBI chairperson Madhabi Puri Buch's complicity in using exact same fund used by Vinod Adani, brother of Gautam Adani. सब कुछ मिले हुए हैं। कोटिंग किसको कोट कर रहे हैं? विसल ब्लोअर डॉक्यूमेंट। आपको पता है विसल ब्लोअर क्या होता है? आप ही के कंपनी के अंदर कोई एक ऐसा आदमी जो आपका डॉक्यूमेंट दे देता है उसी को क्या बोलते हैं? विसल ब्लोअर, ठीक है। विसल ब्लोअर जो होता है, विसल ब्लोअर डॉक्यूमेंट के हिसाब से बोला जा रहा है कि सेबी के जो चेयरपर्सन है had a stake in obscure offshore entities used in Adani money siphoning scandal. बोला जा रहा है कि जो जैसे मान लीजिए क्या हुआ कि ये अडानी ग्रुप का कंपनी है, ठीक है, इसमें ये हमारा सेबी है, ठीक है, सेबी के जो चेयरपर्सन है और उनके हस्बैंड, वो क्या किए कि अडानी ग्रुप में पहले पैसा लगा दिए, या अडानी का कोई, कोई बाहर का एक कंपनी है उसमें पैसा लगा दिए, और वो कंपनी क्या की इसमें पैसा लगाई अडानी ग्रुप में, ठीक है। मान लीजिए एक्स वाई जेड को यहाँ कंपनी खुल गया झूठ मूठ का, इसमें बोला गया कि जो चेयरमैन, चेयरपर्सन और उनके हस्बैंड यहाँ पैसा लगाए, और ये कंपनी क्या की अडानी में पैसा लगा दिए, उसके बाद ये मैनिपुलेट किए क्या सेबी के थोड़ा इसका, इसका जो बॉन्ड है, शेयर है, उसका प्राइस बढ़ गया, तो इनडायरेक्टली जो हाँ पैसा इन्वेस्ट किया वो भी बढ़ गया। तो यही एलिगेशन लगाया जा रहा है कि आउटसोर्सिंग किए गए हैं, आउटसोर्सिंग किया गया है, है ना, कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट है एटसेट्रा, ठीक है। उसके बाद हम चलेंगे अगले अपने आर्टिकल पे। तो हमारा अगला आर्टिकल क्या है, UPI. तो बोला जा रहा है अभी के डेटा के हिसाब से कि यूपी का जो ट्रांजैक्शन है वो कितना जंप किया है, 36% टू 60 लाख करोड़ इन जून क्वार्टर। जून क्वार्टर में 36% जो ट्रांजैक्शन है वो क्या किया है, जंप किया है। अगर हम बात करें UPI ट्रांजैक्शन का, in the first three month of the current fiscal have grown over 36% to 60 lakh crore, parliament was recently informed. ये कहाँ से बताया गया? पार्लियामेंट के द्वारा बताया, मिनिस्ट्री ऑफ फाइनेंस के द्वारा। अगर हम बात करेंगे कि four, four thousand one twenty two crore का, तो UPI, UPI का जो ट्रांजैक्शन है वो 60 lakh crore took place in between April and June in 2024 to 2025 as per the detail of UP transaction said by ministry of state of finance Pankaj Chaudhary in Lok Sabha. उसके बाद ये डेटा है कि 13,113 करोड़ UPI ट्रांजैक्शन पूरा फिस्कल ईयर 23-24 में किया गया विद अ वैल्यू ऑफ 200 लाख करोड़। उसके बाद 8,371 करोड़ की बात करेंगे तो UPI ट्रांजैक्शन टू किया गया दो फाइनेंशियल ईयर 23 में और टोटल वैल्यू कितना 139 लाख करोड़। और अगर दो फाइनेंशियल ईयर 2022 में बात करेंगे तो वो कितना था 4,596 करोड़ ट्रांजैक्शन इन्वॉल्विंग 84 लाख करोड़। ठीक है, तो हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, हमारे लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है जानना क्या कि सबसे पहले UPI है क्या। तो UPI जो है उसका मतलब क्या होता है, यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस। इसका मतलब क्या होता है कि ये एक ये पीयर टू पीयर या पीयर टू मर्चेंट फैसिलिटी देता है, जिसको कौन शुरू किया, सबसे पहले शुरू किया गया, इसका जो कंपनी है वो NPCI है। इसको मत, इस, इसका फुल फॉर्म क्या होता है, नेशनल पेमेंट Corporation of India, National Payment Corporation of India, ठीक है। ये किसके किसके द्वारा बनाया गया? ये पहला तो आरबीआई के द्वारा बनाया गया और दूसरा आईबीए। आईबीए क्या है? इंडियन बैंक एसोसिएशन। ये दोनों के द्वारा बनाया गया क्या? एक ऐसी कंपनी जो नॉन फॉर प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन होगी, जिसको प्रॉफिट नहीं चाहिए, वो काम किस चीज़ के लिए करेगी? जो पब्लिक है उसको सुविधा देने के लिए, ठीक है। और ये कब बनाया गया? It is founded in ninetieth of December 2008, बहुत पुरानी इंस्टीट्यूट, 2008 में बनाया गया, ठीक है, नॉन फॉर प्रॉफिट। आपको बताएंगे अगर इसका हेडक्वार्टर कहाँ है तो हेडक्वार्टर आपको पता है हमारा जो कारपोरेट कैपिटल कहाँ है, मुंबई में, ठीक है। उसके बाद इसी के द्वारा बनाया गया क्या? UPI, जिसका मतलब क्या होता है? Unified payment, unified payment interface, ठीक है। अब हम बात करेंगे इसका, तो ये कब लॉन्च किया गया? तो ये 2016 में लॉन्च किया गया। और ये, ये क्या क्या फैसिलिटेट करता है? ये पीयर टू पीयर, जैसे हम एक आदमी हैं और आप एक आदमी, हम दोनों चाहेंगे तो एक दूसरे को पैसा भेज सकते हैं, एक दूसरे से ले सकते हैं। और पीयर टू मर्चेंट, आप चाहेंगे तो कोई मर्चेंट, मतलब आपकी बैंक और दूसरी कंप-, दूसरे, अ, पर्सन का बैंक, दोनों एक दूसरे से इंटरेक्ट कर रहा है और ये मर्चेंट से भी रि-, इंटरेक्ट कर रहा है, तो क्या फैसिलिटेट करेगा? इसको बोलते हैं पी टू पी और पी टू एम, ठीक है, peer to peer and peer to merchant, ठीक है। तो इसी के द्वारा एक बनाया चीज़ बनाया गया क्या? भीम, ठीक है, भीम, जिसको हम क्या बोलते हैं? भारत इंटरफेस फॉर मनी। ये क्या है? एक a state owned payment application है। और ये कब लॉन्च किया गया? ये लॉन्च किया गया 30 दिसंबर 2016 को, ठीक है। अगर हम बात करें NPCI के द्वारा, तो NPCI के द्वारा बहुत सारा चीज़ ऐसा ऐसा लाया गया है जो हमारे लिए बहुत ही यूजफुल है। तो अगर हम बात करेंगे तो ये क्या है? एनएफएस 2010 में क्या क्या लाया गया? एनएफएस और आईएमपीएस आप सब जानते होंगे। उसका 2011 में सीटीएस और रुपे, रुपे का कार्ड और पॉस मशीन जो होता है वो भी। 2012 में अगर हम बात करेंगे तो एन ए सी एच नाच, ठीक है। 2013 में ए पी बी एस, रुपए ई कॉम और ए, ए आई पी एस, ठीक है। 2014 में हम बात करेंगे रुपए का प्लेटिनम और स्टार 99 हैश। 2015 में क्या आया? रुपए इंटरनेशनल। 2016 में रुपए ई एम बी और कॉन्ट्रैक्टर्स U P I, B B P S और एन ई टी सी और भीम, ठीक है। उसका 2017 में क्या आया? भारत क्यू आर और रुपए क्रेडिट कार्ड, ठीक है। अगर हम बात करेंगे एन ई टी सी की तो इसका मतलब क्या होता है? National electronic toll collection, national electronic toll collection, ठीक है। और इसी के अंदर जो आता है वो क्या होता है? फास्टैग आता है। आपको क्या बताना है? फास्टैग जो है किस टेक्नोलॉजी पे काम करती है, फास्टैग किस टेक्नोलॉजी पे काम करती है उसको आपको बताना है, ठीक है। अगर हम बात करेंगे तो क्या है? Aadhaar enable payment transaction, Bharat bill payment system ही है, ये भारत बिल पेमेंट सिस्टम है, ठीक है। भीम आपको बता ही दिए है ना, भारत इंटरफेस फॉर मनी, ठीक है। तो ये सब जो है इसका इनिशिएटिव है, या, या वी कैन से कि these are the products of NPCI, ठीक है। इसका आप एक बार सबके बारे में देख लीजिएगा, नाच क्या होता है, ठीक है, नाच क्या होता है? नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस, ठीक है, नेशनल ऑटोमेटेड क्लियरिंग हाउस। ये सब चेक वेक का क्लियर करने का सिस्टम है कि आप किसी को देंगे वहाँ से फोटो आएगा, वो जो नीचे रहता है, ताकि चेक जो है इधर उधर ना हो, ठीक है। तो आपको सब कुछ बता दें, NPCI, NPCI का जो जो प्रोडक्ट है वो कब बना, कैसे बना, और आपको ये भी समझ में आएगा जब भी डिजिटल इंडिया की बात होगी तो आप ये देख सकते हैं कि UPI ट्रांजेक्शन जो है अभी आ, हम लोग बहुत अच्छे तरह से बढ़ रहे हैं। हाँ चलिए एक सवाल और कि अभी रिसेंटली, अभी एक दो दिन पहले UPI है ना, कौन सा देश के साथ हम पैक्ट साइन किए हैं जहां UPI किया जाएगा, और कौन-कौन सा देश है जिसके साथ हम पहले भी कर चुके हैं, ठीक है, जैसे नेपाल हो गया, सिंगापुर हो गया। अभी लेटेस्ट एक दो देश है, पिद्दी सा देश था जो अभी कुछ दिन पहले उसके साथ हमारा कॉन्फ्लिक्ट चल रहा था, है ना, आपको हिंट दे रहे हैं, उसके साथ हम अभी हमारे जो फाइनेंस ये एक्सटर्नल अफेयर मिनिस्टर हैं वो, वो पैक्ट साइन किए हैं कि UPI वहाँ चलेगा, ठीक है। अब आते हैं अगला एक जो आर्टिकल है कि when it rains, है ना, बोला गया कि bumper kharif harvest and benign global prices with no fresh supply could be food inflationary pressure, ठीक है। बोला गया कि जब बारिश होगा तो क्या क्या होगा, तो इसका हम ये जो आर्टिकल है उसको हम समराइज करके लेके आ गए हैं आप लोगों के लिए, ताकि आपको नोट्स बनाने में बाहर ना पड़े। आप नोट्स इसको स्क्रीनशॉट भी रख लेंगे तो नोट्स बना रह जाएगा कि बारिश से क्या क्या होता है। तो सबसे पहले क्या कि मानसून रेनफॉल का ओवरव्यू देखेंगे तो जो साउथ वेस्ट मानसून है had a poor start in June, है ना, आपको पता है हमारे इंडिया में जो है जून में बहुत पुअर स्टार्ट हुआ, but with rainfall ten point nine percent below the long period average. उसका रेनफॉल इंप्रूव्ड इन जुलाई, है ना, और वो नाइन परसेंट क्या above normal rain and specially strong in most rainfall expect in north and west. August rainfall has been even better और छब्बीस percent above normal rainfall and leading to six point three cultivating surplus plough season of August twelve. तो इस तरह से जो आप देखेंगे कि मानसून कैसे कैसे आया, कि शुरू में देखेंगे तो वो कमज़ोर रहा, फिर धीरे धीरे जुलाई में इंप्रूव हुआ और अगस्त में क्या हुआ, उससे बेटर हो गया और छब्बीस परसेंट जो है नॉर्मल रेनफॉल से एबव हुआ और leading to six point three cumulative surplus for the season of August twelve, ठीक है। अब हम देखेंगे कि जो हमारा रेनफॉल है, मानसून रेनफॉल है, उसका इंपैक्ट क्या पड़ेगा एग्रीकल्चर पे। तो वो देखेंगे कि well distributed rain has increase the area sown under major kharif crop like paddy, pulses, maize and oilseed. आप बोलेंगे कि खरीफ क्रॉप में तो ठीक है, पैडी तो ठीक है, पल्सेस कैसे होगा, मेज कैसे होगा? तो जब जो एरिया अभी पानी में बाढ़ में डूब गया है, ठीक है, तो जब वो खाली होता है, आपको पता है कि हमारा जो ये टाल रीजन है, पूरा बिहार का जो टाल रीजन है अभी डूब जाता है गंगा के जो फ्लड एरिया है उसमें। जब ये पानी निकलता है तो आपको पता है कि ये जो एरिया है पूरा गंगा का किनारा वाला, वो बहुत ही क्या हो जाता है, बहुत ही न्यूट्रिएंट उसमें आ जाता है और उसमें बहुत ही ज़्यादा क्या होता है, पल्सेस होता है, ठीक है। तो उसी के लिए और वाइल्ड सीड के लिए कॉटन एकरेजेस की बात करेंगे तो decline as well farmer switch to other crop due to challenges like pink bollworms, infestation of lack of new yield protecting technology. आपको पता है अभी हम किस चीज़ का बात कर रहे थे, बीटी कॉटन आ गया है जिसके कारण, तो बीटी कॉटन अगर हम लगाएंगे तो क्या होगा, ये सब जो पिंक वेलो बॉल वॉर्म और इन्फेक्शन है वो सब नहीं होगा। उसके बाद हम बात करते हैं फ्यूचर वेदर एक्सपेक्टेशन की। तो ग्लोबल वेदर एजेंसी जो है प्रिडिक्ट क्या किया है कि transition of La Nina where typically boost rainfall in India and Fiji possibly benefit the upcoming rabi crop season. क्या अब आने वाला जो रबी क्रॉप सीजन है उसको क्या करेगा, बेनिफिट करेगा। अगर हम बात करें प्रीवियसली जो एल नीनो था अप्रैल तेईस से मई चौबीस तक suppressed monsoon rains and cause warmer winter specially in centre and south peninsula India. आपको पता होगा कि ला नीना और एल नीनो क्या होता है, कहाँ होता है। आपको ये बताना है कि ये कौन से ओशियन में ये these phenomena happens in which oceans. आपका लास्ट ईयर का सवाल भी है कि इल नीनो और ला नीना, ला नीना का मतलब क्या होता है, ये स्मॉल गर्ल चाइल्ड, और इल नीना का मतलब क्या होता है, स्मॉल बॉय चाइल्ड, ठीक है। तो ये जो दोनों है वो किस ओशियन में होता है, ये phenomena happens in which ocean आपको बताना है, ठीक है। उसके बाद हम बात करेंगे कि फूड इन्फ्लेशन कंसिडरेशन, अगर मानसून कैसे जो है फूड इन्फ्लेशन को अकर करता है। क्या बोला जा रहा है कि strong monsoon and absence of heat wave could help alleviate food inflation which has been above eight percent for eight month until July when it drops to five point four percent. उसके बाद बात करेंगे आरबीआई का। जब इन्फ्लेशन की बात आएगी तो कौन कंट्रोल करेगा, आरबीआई। तो RBI has maintain interest rate, recognise the import of food prices in shaping inflation expectation and the bumper kharif harvest and stable grower prices with no new supply shocks could ease food inflation pressure and potentially allowing the government to lift export and stock curbs on key commodities, ठीक है। तो आप इसको नोट्स बना लीजिएगा कि मानसून रेनफॉल कैसे कैसे आया इस बार, है ना, इंपैक्ट क्या हुआ एग्रीकल्चर पे, फ्यूचर वेदर एक्सपेक्टेशन क्या होगा, और फूड इन्फ्लेशन कंसिडरेशन कि अच्छा मानसून आता है तो फूड इन्फ्लेशन कैसे होगा, आरबीआई कैसे अपना इंटरेस्ट रेट बढ़ाएगी घटाएगी, ठीक है, आपको सब समझ में आ गया होगा। अब चलते हैं अपना अगला पे, ठीक है। अगला क्या है हमारा, प्लेसेस इन न्यूज में देखेंगे कि एक्सप्लेन में क्या है ग्लोबल में कि यूक्रेन जो है push back to Russia Kursk Kursk और व्हाट हैपनिंग वाई नाउ, क्यों कर रहा है और क्यों ऐसा हो रहा है वो हम देखेंगे। तो बोला जा रहा है, इसको हम डिटेल में आपको बता दे रहे हैं कि यूक्रेन का जो ट्रूप है वो 30 किलोमीटर रशिया के टेरिटरी में घुस गया है और उसका जगह का नाम क्या है, कुर्स्क, कुर्स्क ओब्लास्ट, ठीक है। कहाँ है कुर्स्क ओब्लास्ट, ये देखिए ये रशिया में आ रहा है, ठीक है, और ये सोमी रीजन। तो ये जो यूक्रेन का जो आर्मी है वो रशिया के 30 किलोमीटर अंदर तक घुस गया है। It might be Kyiv largest incursion to Russia since start from war 2022, है ना। अगर हम बात करेंगे रशिया यूक्रेन की बार की, तो रशिया यूक्रेन वॉर जो है वो 2014 से ही शुरू हो गया था। जो रिवॉल्यूशन ऑफ डिग्निटी शुरू किया गया था यूक्रेन के द्वारा, उसमें क्या किया रशिया जो है, आपको इस स्लाइड में बता रहे हैं, रशिया जो है उसका जो ये क्रीमिया एरिया है उसको क्या कर लिया था, ऑक्यूपाइड कर लिया गया था। कब, 2014 में। उस समय से ये फिर चुप था। फिर ये वॉर कब शुरू हो गया, 2022 के फेब में, ठीक है, फेब में ये फिर से शुरू हो गया, ठीक है। तो उस समय क्या हुआ, खार्किव रीजन से जो ये एरिया है ठीक है, खारकीव और यहाँ पे ये सब एरिया में फिर से वो झगड़ा शुरू हो गया, लड़ाई वॉर शुरू हो गया। तो हम यहाँ पे देखेंगे क्या बोल रहा है कि रिस्टोर जस्टिस, है ना, वो जेलेंस्की क्या बोल रहे हैं कि वहाँ के जो प्रेसिडेंट जेलेंस्की हैं वो क्या बोल रहे हैं कि surprise attack which began on August 6 would restore justice and push the war into the aggressors territory. Aggressor territory को पुश करेगा। वो देखा जा रहा है कि क्या हो रहा है रशिया और यूक्रेन में। तो although no independent reports are available, कोई, कोई बढ़िया इंडिपेंडेंट रिपोर्ट नहीं अवेलेबल है, बट कुछ सजेशन कहाँ से आ रहा है, Ukraine has already captured more land since the beginning of this attack than it did over the course of last summer counter offensive, है ना। रशिया का जो फोर्स है currently fighting Ukrainian troops near the village of Tolpino and Obsky Kolodez, है ना, ये सब जगह याद रखिए कहाँ का है ये। यूक्रेन का जो ट्रूप्स है वो रशिया फोर, रशिया का मेन जगह है टोल्पिनो और ऑब्जी कोलोज, ये सब गांव है वहाँ लड़ रहा है 25 kilometre and 30 kilometre respective from Russia Ukraine border. Russia के जो डिफेंस मिनिस्टर है वो क्या बोले संडे को, incursion involve 3 Ukrainian brigade comprising six to eight thousand troops, ठीक है। अगर हम बात करें कि on social media Ukrainian soldiers जो हैं वो क्लेम करते हैं कि वो कैप्चर कर लिए हैं रशिया के सेटलमेंट को। Soldiers are film themselves tearing down Russia flag in captured villages और standing in front of road signs of they have entered Russia, कि वो लोग वहाँ घुस गए हैं, वहाँ का फ्लैग व्लैग को फाड़ वाड़ दिए हैं और वो जश्न मना रहे हैं और वो they are dancing and singing कि हम लोग कैप्चर कर लिए हैं, वो सोशल मीडिया पैसा डाले हैं। Around 76,000 people have been evacuated from the region where a state of emergency has been declared by the local authority. किसके द्वारा कहा जा रहा है ये? मॉस्को के द्वारा बोला गया कि मॉस्को क्या है, रशिया का कैपिटल है। बोला गया कि वहाँ से 76,000 लोगों को इवैक्यूएट किया गया है और वहाँ लोकल अथॉरिटी के द्वारा इमरजेंसी डिक्लेयर कर दिया गया है। अब ये देखा जा रहा है कि क्यों जो है यूक्रेन अटैक किया है, वाई है Ukraine launch the attack. Currently अगर हम बात करें, बोला जा रहा है कि currently there is no clarity, इस पर कोई क्लैरिटी नहीं है, ना तो यूक्रेन की तरफ से ना तो रशिया की तरफ से कि क्यों ये फिर से अटैक लॉन्च किया गया है यूक्रेन के द्वारा। बट बोला क्या जा रहा है कि military expert says that there could be several political and military reason behind it. Some suggest that Ukraine went to seize as much as land possible to strengthen its position on negotiating table. Ukrainian land captured by Russia would be exchanged for Russian land and conquered by the Ukraine. और क्या बोला जा रहा है, it could be possible that Ukraine wants to capture the Kursk nuclear power plant, है ना। कुर्स्क का जो ये जो कुर्स्क का जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसको वो कैप्चर करना चाह रहा है। किसका है ये? रशिया का, जिसको वो कैप्चर करना चाह रहा है। तो अब आपको लिए एग्जाम में ये भी जरूरी हो जाता है कि कुर्स्क न्यूक्लियर पावर प्लांट कहाँ है, तो ये नहीं आपको ध्यान में रखना है, आपको कहाँ ध्यान में रखना है, रशिया में है। और इसको कैप्चर कौन करना चाह रहा है, यूक्रेन, ठीक है। Payback by Russia seizures of Ukrainian Zaporizhzhia nuclear plant in 2022। Twenty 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 two में 2022 में देखेंगे कि यूक्रेन का जो जपोरजिजिया, जो क्या था, वर्ल्ड का सबसे बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट था, उसको क्या किया गया था, वो तहस नहस कर दिया था। उसके बाद ये क्या सोच रहा है कि Kursk plant in just 60 kilometre away from the Ukrainian border and the incursion could also be part of Ukrainian Ukraine effort to force Russia to road plough its troops from the east and the attack comes just week after Moscow captured several villages in Ukraine, ये ईस्टर्न डोनेस्क रीजन। डोनेस्क रीजन में जो कुछ कुछ गांव को वो क्या कर लिया था, ऑक्यूपाई कर लिया था, इसलिए तो बदला लिया जा रहा है इनडायरेक्टली कि तुम हमारा जपोरजिया को तहस नहस कर दिए तो हम क्या करेंगे, तुम्हारा जो कुर्स्क वाला जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है उसको हम कैप्चर कर लेंगे, ठीक है। तो ये सब कुछ एरिया है जिसको हम ध्यान में रखेंगे, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो पूछने का बहुत ज़्यादा चांस है कि कहाँ कहाँ है। तो ये क्या है, ये आपको देखेंगे ये चेरनोबिल है जो कि क्या हुआ था, वहाँ न्यूक्लियर डिजास्टर हुआ था। ये देखेंगे कीव, कीव क्या है, यूक्रेन का कैपिटल है। उसके बाद हम देखेंगे ये क्या है, चर्नीवी, चर्नीहिव, ठीक है। उसके बाद खार्किव, लुहांस्क, कर्मातोस्क, दोहेंस्क, निप्रो, निप्रो क्या है, रिवर है, है ना। जपोरजिजिया, जपोरजिजिया यहीं क्या था, न्यूक्लियर पावर प्लांट था। उसके बाद खैरसों है ना, ओडिशा है ना, माल्डोवा, ये तो दूसरा कंट्री हो गया, रोमानिया हो गया। और ये क्या है, क्रीमिया रीजन है। अगर आप देखेंगे ये क्या है, सी ऑफ एजोव और ब्लैक सी। सी ऑफ एजोव जो है इनडायरेक्टली क्या है, ब्लैक सी से कनेक्ट करती है, और पोर्ट ऑफ मारियुपोल, ठीक है। तो ये सब जगह आप ध्यान में रखिएगा, जब भी मैप देखिए तो ये सब जगह को ध्यान में रखिए कि कहाँ कहाँ का है, ताकि आपको जब भी एग्जाम में पूछे तो आपको दिमाग में आ जाए कि रसिया यूक्रेन का बॉर्डर शेयर करता है और यही रीजन में क्या है, कॉन्फ्लिक्ट है, ठीक है। अब हम एक नया इनिशिएटिव शुरू किए हैं, हम आपको एक क्वेश्चन ऑफ द डे देंगे। तो ये आप क्वेश्चन पढ़िएगा और इसको क्या है कि Kursk oblast recently mentioned in news report due to military action is located in which country? Option A Ukraine, Russia, Belarus and Poland. आपको क्या करना है, कमेंट बॉक्स में इसका जवाब देना है। हम अगले दिन सबसे पहले इसी क्वेश्चन को क्या करेंगे, डिस्कस करेंगे। जैसा कि आपको पता है कि हमारा प्रीलिम्स बहुत ही नज़दीक आने आने को है, किसी भी दिन नोटिफिकेशन आ जा सकता है, हम लोग को कुछ पता नहीं है। जब आएगा तो हम उसके पहले क्या करेंगे, प्रिपेयर रहना है हमको। इसलिए हम आज तो एक ही सवाल दिए हैं, अगले दिन से क्या करेंगे, एक स्टैटिक का सवाल देंगे और एक करंट का सवाल देंगे। दो सवाल आपको दिया जाएगा, आपको दोनों का जवाब देना है और अगले दिन हम सबसे पहले वो दोनों को एक्सप्लेन कर देंगे, उसके बाद न्यूज़, newspaper का डिस्कशन करेंगे। So thank you so much, thank you so much for watching. आपसे जो भी पूछा गया है वो जवाब दीजिए, और आपको ये नया वाला जो हम थोड़ा जो एक्सपेरिमेंट किए हैं आपको कैसा लगा वो भी ज़रूर बताइएगा। Thank you so much, फिर मिलते हैं कल।